Hello student, good morning बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और बेटा आज हम कर रहे हैं हमारी थर्ड क्लास की इंग्लिश का फोर्टीन्थ लेसन jamun tree, यानी कि जामुन का पेड़। तो बेटा देखो एक पेड़ है यहाँ पे पिक्चर में है ना, और बच्चे खड़े हैं, खड़े हैं ना। तो देखते हैं इसमें क्या कुछ बताया जा रहा है। Some children are standing around the jamun tree in middle of the school. School के मिडल में, मध्य में, यानी कि बीच में जो जामुन का पेड़ है उसके चारों तरफ बच्चे खड़े हैं। सम चिल्ड्रन, कुछ बच्चे खड़े हैं। They are worried, वे चिंतित हैं। Why the leaves of the tree are turning yellow, कि पेड़ के पत्ते कैसे टर्निंग बदल रहे हैं येलो में, यानी कि येलो कलर हो रहा है। And its branches are drying too, और उसकी टहनियां भी सूख रही हैं। अब वो बच्चे खड़े हैं, देख रहे हैं कैसे ये पेड़ के पत्ते पीले हो रहे हैं और इसकी टहनियां सूख रही हैं। आगे अब यहाँ पे रीना कह रही है, look the tree is looking so sick, देखो पेड़ बहुत बीमार दिख रहा है। ये उंगली कर रही है ना लड़की, देख। हाँ Aryan, yes its leaves are turning yellow and branches are drying too, इसके पत्ते पीले पड़ गए हैं और ब्रांचेज यानी कि शाखाएं, शाखाएं भी सूख रही हैं। रमन, ओह, अब रमन कह रहा है ओह, then we can't get jamun, तब हमें जामुन नहीं मिलेंगे। पत्तियां पीली हो जाएंगी तो नीचे गिर जाएंगी और फिर टहनियां सूख जाएंगी तो जामुन कहाँ लगेंगे, इसलिए कह रहे हैं कि हमें जामुन नहीं मिलेंगे। मीना, इट्स वेरी सैड, और ये बहुत गलत बात है, बहुत ही बुरा होगा। How shall we play under the shade of the tree, हम पेड़ की छाया के नीचे कैसे खेलेंगे, जब पत्ते ही नहीं होंगे तो बेटा छाया कैसे बनेगी पेड़ की, है ना। Reena, what should we do now, अब हमें क्या करना चाहिए, ये पेड़ सूखने वाला है तो अब हम क्या कर सकते हैं, क्या करना चाहिए हमें। Raman, we don't know what is happening to the tree, हमें नहीं पता कि पेड़ के साथ क्या हो रहा है, हैपनिंग घटित हो रहा है। Aryan, let's ask our teacher about this, आओ हम इस बारे में अपने अध्यापक से पूछें। लेट अस, आओ हम। मीना, श्योर, हाँ ठीक है। लेट्स गो, आओ चलते हैं। And talk to our teacher, और हमारे अध्यापक से पूछते हैं, हमारे अध्यापक से पूछते हैं कि भाई चलो चलते हैं और अध्यापक से पूछते हैं। तो अब सीन दूसरा शुरू हो गया, दूसरी तरफ टीचर भी दिखाई दे रही है ना इसमें। तो अब देखते हैं। Childrens are talking with their teacher. बच्चे अपनी अध्यापिका से बात कर रहे हैं। They are telling the condition of jamun tree to the teacher. Way jamun tree की क्या कंडीशन है, क्या हालात है, वो टीचर को बता रहे हैं। बच्चे बता रहे हैं ना। Teacher is listening to them carefully. और अध्यापिका ध्यान से बच्चों को सुन रही है। केयरफुली मतलब सावधानी से, अच्छी तरह से सुन रही है उनको। रीना, रीना क्या कहती है? Ma'am something is wrong with our jamun tree. Madam हमारे जामुन के पेड़ के साथ कुछ गलत हो रहा है। Meena, ma'am its leaves are falling and it is drying too. इसके पत्ते पीले हो रहे हैं और ये सूख भी रहा है। तो पेड़ सूख रहा है और पत्ते पीले पड़ रहे हैं, ये मीना कह रही है। टीचर्स, अध्यापिका अब कहते हैं डोंट वरी, चिंता मत करो। Every problem has a solution. Problem means मुसीबत, हर मुसीबत का सॉल्यूशन, कोई ना कोई समाधान होता है। सॉल्यूशन मीन्स समाधान। Aryan, ma'am what shall we do now. Madam अब हमें क्या करना चाहिए? तो टीचर क्या कह रही है? वी विल कॉल माली काका। हम माली काका को बुलाते हैं। माली काका कौन? वो माली जो पेड़ पौधों को पानी देता है उसको काका कह देते हैं ना। I am sure he had suggest some solution to this problem. और मुझे विश्वास है, I am sure मतलब मुझे विश्वास है, मुझे पक्का पता है कि वो कुछ ना कुछ उपाय हमें बता देंगे। कि मालिक काका से पूछते हैं कि भाई पेड़ सूख रहा हो तो हमें क्या करना चाहिए, है ना। अब अगला सीन शुरू हो रहा है। मालिक काका दिखाई दे रहे हैं, टीचर और बच्चे सब दिखाई दे रहे हैं, दिख रहे हैं ना। तो क्या बातें करेंगे वो? मालिक काका, the teacher and children are standing around the jamun tree. सारे ही मालिक काका भी, टीचर भी और बच्चे भी पेड़ के चारों तरफ खड़े हैं। Mali Kaka is looking at the tree carefully. और माली काका इस पेड़ को बड़े ध्यान से सावधानी पूर्वक देख रहे हैं। All the children are watching him anxiously. और सारे बच्चे माली काका को बड़ी उत्सुकता से देख रहे हैं कि अब वो देख के बताएंगे कि पेड़ को क्या हो गया है ना। माली काका, माली काका कहते हैं हम्म, एग्जामिनिंग द ट्री केयरफुली. पेड़ को अच्छे से देखने के बाद माली काका कहते हैं हम्म, कहते हैं ना ऐसे। रीना, माली काका what has happened to the tree. अब रीना पूछ रही है कि माली काका पेड़ के साथ क्या हुआ है, क्या हो गया पेड़ को। टीचर, रिलैक्स किड, बच्चे शांत रहो। Let him take this time, कि उसको अपना समय लेने दो, उसको सोचने दो कि क्या हुआ है, क्या करेंगे वो।
Mali Kaka sit on his knee and dig some earth from its root. Mali Kaka अपने घुटनों के बल, नी घुटने, घुटनों के बल बैठ गए और digs some earth, dig means खोदना, डिग मीन्स खोदना, और वहां की मिट्टी से some earth from its root, इसकी जड़ से कुछ मिट्टी खोदते हैं। मालिका का, मालिका का फिर क्या कहते हैं? लुक चिल्ड्रन, बच्चे। मालिका का, मालिका का कहते हैं लुक चिल्ड्रन, बच्चों देखो। These termites are the main cause, ये दीमक इसका पीला होने का या सूखने का सबसे बड़ा कारण है। मेन मीन्स मुख्य, कोज कारण। बट don't worry, परंतु चिंता मत करो। I have a medicine, मेरे पास एक दवाई है। I shall put it into the root of the tree, मैं इसको पेड़ की जड़ों में डाल दूंगा जिससे दीमक खत्म हो जाएगी। बी केयरफुल, सावधान रहना। Don't play near the tree, पेड़ के नजदीक मत खेलना क्योंकि वो दवाई डाल रहा है ना। And don't even touch it, और उसको छूना भी नहीं है। I will come here from time to time to take care of this tree, और इसको पेड़ को समय समय पर मैं देखने आ जाऊंगा, जब जरूरत होगी तो मैं इसको देख जाऊंगा, ये मालिका का कह रहे हैं। ठीक है, देखो पेड़ की टहनियों पर सूखी टहनी, ड्राई ब्रांचेज, सूखी टहनियों पर कुछ हरे पत्ते आ गए हैं। Aryan, wow, its branches are also looking healthy. तो आर्यन क्या कर, अरे वाह, इसकी ब्रांचेस टहनियां भी हेल्दी स्वस्थ दिख रही हैं। Meena, it's getting well now, ये अब ठीक हो रहा है। Let's tell our teacher, आओ हम अपने अध्यापक को बताएं। Raman, yes and let's tell Mali Kaka too, और आओ हम माली काका को भी इसके बारे में बताएं। Mali Kaka, the teacher and all childrens are standing around the jamun tree. और आगे क्या होता है कि माली काका, अध्यापक और सारे बच्चे पेड़ के चारों तरफ खड़े हो जाते हैं। माली काका डिक्लेयर्ड, माली काका डिक्लेयर करते हैं, घोषणा करते हैं कि the tree is healthy now, पेड़ अब ठीक हो गया है। Children says thanks to Mali Kaka and to the teacher, और बच्चे अध्यापक और माली काका का धन्यवाद करते हैं। वो अपनी टीचर जो अध्यापिका है ना उनका और माली काका का धन्यवाद करते हैं। चिल्ड्रंस हुर्रे, बच्चे खुश हो गए ना।
Now we can play under the tree and eat jamuns too. अब हम जामुन के पेड़ के नीचे खेल भी सकते हैं और जामुन भी खा सकते हैं। They shout with joy, वे खुशी से चिल्लाए। बच्चे जो खुश होते हैं तो चिल्लाते हैं ना, हुर्रे हुई, है ना। And go to their classes happily, और खुशी खुशी अपनी क्लासों में चले गए। देखा बेटा, माली काका ने दीमक हटा दी तो पेड़ हरा हो गया। तो ये चीज तुम्हें भी ध्यान रखनी है कि तुम्हारे स्कूल में या तुम्हारे घर में या आसपास कोई पेड़ देखो कि भाई पीला होने लग रहा है तो उसमें देखो कि दीमक तो नहीं लगी हुई है, मिट्टी खोदो जड़ के पास से और पता चल जाएगा कि उसमें दीमक लगी हुई है या नहीं लगी हुई है। ठीक है, तो पेड़ की केयर हम कैसे करें ये हमारे इस लेसन में बताया गया है। अब बेटा कर लेते हैं इसके वर्ड मीनिंग। सिक बीमार यानी कि अनहेल्दी, शेड छाया, कंडीशन स्थिति, सजेस्ट सुझाव देना, एंक्शियसली मतलब उत्सुकता से, पाइल ढेर, टर्माइट दीमक, अनाउंस घोषणा करना। तो बेटा कुछ ये वर्ड मीनिंग यहाँ पे बुक में दिए हुए हैं और इनके अलावा कोई और अगर डिफिकल्ट वर्ड तुम्हें लगता है लेसन में समझ में नहीं आ रहा है तो उसको कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं उसका आंसर आपको लिख दूंगी, उसके मीनिंग को लिख दूंगी। ठीक है,
इसी के साथ ये लेसन हमारा कंप्लीट होता है। इसको बेटा तुम अच्छे से पढ़ लेना और पेड़ पौधे कैसे पाले जाते हैं, कैसे पेड़ पौधों का हम रख रखाव देखभाल कर सकते हैं, ये इस लेसन में बताया गया है। इसको तुम ध्यान में रखना। ठीक है बेटा, thank you.